नमस्कार। आज मैं फिर अरुण कमल की एक अन्य कविता सबूत लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। अरुण कमल की कविताएं हमें झकझोरती हैं, कुछ सोचने को विवश करती हैं कि आखिर यह व्यवस्था ऐसी क्यों है, क्यों आम आदमी इस व्यवस्था में जीने को मजबूर है। कहने को तो हम प्रजातंत्र में जी रहे हैं, नेता ही हमारे अन्नदाता हैं, रक्षक हैं, भक्षक हैं। उनकी कृपा के बगैर कुछ नहीं हो सकता और भला आम आदमी उनका कृपा पात्र क्यों होने लगा। इन मंत्रियों को जिन्हें हम चुनकर संसद में अपना भाग्य विधाता बनाकर भेजते हैं, उन्हीं मंत्रियों के बारे में हमारी पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने एक बार कहा था, उन मंत्रियों से सावधान रहना चाहिए जो बिना पैसे के कुछ भी नहीं कर सकते और उनसे भी जो पैसे लेकर कुछ भी करने की इच्छा रखते हैं। सच कहें तो यह प्रजातंत्र गुंडा तंत्र में बदल चुका है और इससे आम आदमी की ज़िंदगी दूभर हो गई है। अरुण कमल की कविता सबूत इसी गुंडा तंत्र पर चोट करती है, समाज में फैले भ्रष्टाचार पर चोट करती है। कविता को पढ़ने से यह पता चलता है कि इस तंत्र के प्रति अरुण कमल के मन में कितना विक्षोभ है। कविता को देखें। वे बहुत खुश हैं, हंस रहे हैं बात बात पर, दिन ब दिन जवान हो रहे हैं। लूट का माल तो उनके भी हाथ लगा, पर उनके हाथ पर एक बूंद खून नहीं। उन्हें सब पता है कौन लोग दरवाज़ा तोड़कर देसी बंदूक लिए घर में घुसे, मर्दों को खाट से बांधा, औरतों की इज्जत उतारी, नाक की नथ उतारी, कंगन उतारने में जोड़ पड़ा तो छप से छांट दी हथेली। उन्होंने वो कंगन खुद अपनी बहन को रात में पहनाया, कहीं एक बूंद खून नहीं। जितना पवित्र पहले थे उतने ही पवित्र हैं आज भी, निष्कलुष। उनके खिलाफ कुछ भी सबूत नहीं। जो निर्दोष हैं वे दंग हैं, हैरत से चुप हैं। शक है उन पर जो निर्दोष हैं, क्योंकि वे चुप हैं, क्योंकि वे चुप हैं।
आइए अब कविता के भाव को समझें। एक ही दौर में अनेक कवि होते हैं और एक ही अनुभव से अलग अलग प्रभाव भी पैदा होते हैं। अरुण कमल अपने दौर के एक अलग कवि हैं। वे अलग दिखने के लिए कविता नहीं लिखते, इसीलिए वह अपनी पीढ़ी में अलग हैं, बल्कि उनकी कविता सपाट बयानी है। अरुण कमल हिंदी की कविता में अपने बोध और विचार के साथ तब दाखिल होते हैं जब देश में आज़ादी से मोहभंग की निराशा और हर ओर संशय व आशंका का कोहरा घना हो रहा होता है। अपने इस वक्त के बारे में अरुण कमल ने लिखा है। बोलना गुनाह, खांसना गुनाह, आंगन में औरतों का हंसना गुनाह, छुरा भांजते गुंडे छुट्टा घूम रहे हैं और अपने ही घर के चौखट पर बैठा आदमी मारा जा रहा है। पर अपनी तमाम सीमाओं के बावजूद एक संवेदनशील व्यक्ति चुप भी तो नहीं बैठ सकता। उसे अपनी और अपने लोगों की लड़ाई लड़नी होती है। कमज़ोर, गरीब, हारे हुए, धूसर के प्रति अनुराग और ताकतवर होता यह गुंडा तंत्र ही लोकतंत्र की मूल सामग्री बन गए हैं। आज भ्रष्टाचार ही शिष्टाचार बन गया है। अरुण कमल हर चीज़ पर से आवरण हटाकर देखने वाले कवि हैं, इसलिए वे उस सबूत पर भरोसा नहीं करते जो हत्यारों और लुटेरों ने अपने पवित्र और निष्कलंक होने के लिए जुटा लिए हैं। वे इस षड्यंत्र के खिलाफ चुप्पी तोड़ना चाहते हैं, क्योंकि वे जानते हैं कि शक है उन पर जो निर्दोष हैं, शक है उन पर जो निर्दोष हैं, क्योंकि वे चुप हैं। वे अपनी कविता के माध्यम से बार बार यह दिखाते हैं कि गरीब आदमी का जीना, सांस लेना, पानी पीना, हंसना, बोलना सब किस तरह ताकतवरों की व्यवस्था को अखर रहा है। राजनीति को छल नीति बनाकर दुनिया भर की सत्ता पर कब्जा जमाए लोग साधारण आदमी के वजूद से घृणित मजाक कर रहे हैं। ऐसे अपराधियों को बिना कोई रियायत दिए पूरी गंभीरता और दृढ़ता से अपनी बात कहते हैं। यही कारण है कि अरुण कमल की कविताओं को पढ़ते हुए हमें रघुवीर सहाय, मुक्तिबोध और नागार्जुन जैसे कवियों की याद आती है।
रघुवीर सहाय की कविता अधिनायक की इन पंक्तियों को आप देखें। राष्ट्रगीत में भला कौन वह भारत भाग्य विधाता है। राष्ट्रगीत में भला कौन वह भारत भाग्य विधाता है। फटा सुथन्ना पहने जिसका गुण हरचरणा गाता है। इसी तरह नागार्जुन की इन पंक्तियों को भी देख सकते हैं, जो उनकी कविता भूले स्वाद बेर के से ली गई हैं। सीता हुई भूमिगत, सखी बनी सूपनखा, वचन बिसर गए देर के सवेर के। बन गया साहूकार लंकापति विभीषण, पा गए अभयदान शावक कुबेर के। जी उठा दस कंधर स्तब्ध हुए मुनिगण, हावी हुआ स्वर्ण में कंधों पर शेर के। बुढ़भंस की लीला है, काम के रहे न राम, शबरी न याद रही भूले स्वाद बेर के। इस व्यवस्था के प्रति अरुण कमल के मन में कितना गहरा विक्षोभ है, उसे इन पंक्तियों से जाना जा सकता है। माँ बहनों की इज्जत लूटी जिन लोगों ने, उनकी जय हो। माँ बहनों की इज्जत लूटी जिन लोगों ने, उनकी जय हो। दांत गड़ाने को जो व्याकुल, उन कुत्तों की जय हो। पैसा फेंको पैसा, जल्दी जल्दी फेंको पैसा। इस तंत्र का कितना बखान किया जाए। हरि अनंत हरि कथा अनंता की तरह इसकी बखान का भी कहीं अंत नहीं है। इसलिए सबूत कविता की चर्चा को यहीं विराम देता हूँ। अगले वीडियो में आप फिर मेरे साथ ज़रूर रहेंगे, ऐसी आशा है। धन्यवाद।